ये देखिए दोस्तों, सांभर हमारा लग रहा है ना बिल्कुल साउथ इंडियन स्टाइल। हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज हम घर के बेसिक इंग्रेडिएंट से और कम सब्जियों से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सांभर बनाएंगे। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। सांभर बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है 1 कप तुअर की दाल, या जिसे अरहर की भी दाल कहते हैं। दाल को धोने के लिए हम इसमें पानी डालेंगे। पानी डालकर दाल को हाथ से अच्छी तरह से मिलाते हुए हम इसे 1 से 2 बार पानी डाल के अच्छे से धो लेंगे, जिससे दाल पे लगा हुआ धूल गर्दा अच्छे से धुल जाए और दाल हमारा बिल्कुल साफ़ और क्लीन हो जाएगा। ये देखिए, यहाँ मैंने दाल को 2 से 3 बार पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है।
और दाल को गलाने के लिए हम एक कुकर लेंगे और कुकर में दाल डालेंगे। दाल डाल करके कुकर में हम 2 से 3 गिलास पानी ऐड करेंगे। दाल में आधा चम्मच हल्दी डालेंगे। हल्दी डालना ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें स्वाद अनुसार या आधा चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने से दाल हमारा बहुत ही अच्छे से गल जाएगा। दाल पकाने के लिए या दाल गलाने के लिए कुकर को हम गैस चूल्हा पे चढ़ाएंगे और हाई फ्लेम पे कुकर को गर्म होने देंगे और कुकर में ढक्कन लगाएंगे और हाई फ्लेम पे कुकर में 2 से 3 विसिल आने देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे हम इसे 10 मिनट के लिए पकने देंगे। सांभर बनाने के लिए हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में तेल डालेंगे। ये देखिए तेल गर्म हो गया और हम इसमें स्मॉल ऑनियन या सांभर प्याज डालेंगे। यहाँ मैंने 3 स्मॉल प्याज लिया, आपके पास जो अवेलेबल है आप वो लें। सांभर बनाने के लिए यहाँ मैंने कटा हुआ 2 आलू, 1 बैगन और 10 से 12 भिंडी लिया है और हम इसे कढ़ाई में डालेंगे। कढ़ाई में डालकर सब्जियों को हाई फ्लेम पे चलाते हुए हम 2 से 3 मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे। ये देखिए सब्जियों को भूनते हुए 2 मिनट हो गए हैं और गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। और सब्जियों का कच्चापन ख़त्म हो गया है। इस टाइम पे हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसमें आधा चम्मच हल्दी ऐड करेंगे और 1/4 चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और सब्जियों को मसालों के साथ मिलाते हुए 2 से 3 मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम पे भून लेंगे। सब्जी मसालों के साथ अच्छी तरह से भुन गया है और अब हम इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर डालकर सब्जियों को हम मिला लेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम इसे कवर करके 5 मिनट के लिए पकने देंगे।
5 मिनट हो गए, सब्जियों को हम एक बार चेक कर लेंगे और सब्जी को इस तरह से मिला लेंगे और आलू को हम चम्मच से दबाते हुए चेक कर लेंगे। ये देखिए आलू हमारी पक गई है
और सब्जियां भी गल गई हैं।
पका हुआ तुअर दाल ऐड करेंगे। यहाँ मैंने दाल को एक बर्तन में निकाल लिया था और हम इसे सब्जी में डालकर सब्जी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। दाल डालकर सब्जी को मिला लेंगे। ये देखिए सांभर हमारा अभी बहुत ही गाढ़ा है। हम इसमें 2 से 3 कप पानी डालेंगे। ये देखिए यहाँ मैंने सांभर में 3 कप पानी डाल लिया है और अब हम इसे मिला लेंगे और चलाते हुए हम इसे हाई फ्लेम पे ढक कर 1 से 2 उबाल आने देंगे। सांभर को ढके 2 मिनट हो गया है, हम इसे चेक कर लेंगे। ये देखिए दाल में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। सांभर को चलाते हुए मिला लेंगे जिससे सांभर तले में चिपकेगा नहीं और जलेगा नहीं। सांभर को हाई फ्लेम पे पकाते हुए 1 मिनट हो गया है और इस टाइम पे हम इसमें 1 से 1.5 चम्मच सांभर पाउडर डालेंगे। यहाँ मैंने मार्केट का सांभर पाउडर इस्तेमाल किया है। सांभर मसाला डालकर सांभर को हम मिला लेंगे जिससे सांभर मसाला सांभर में अच्छी तरह से मिल जाए। और अब हम सांभर में सांभर का मेन इंग्रेडिएंट डालेंगे जिससे सांभर का कंप्लीट फ्लेवर आएगा। और यहाँ मैंने इमली का इस्तेमाल नहीं करके 1.5 चम्मच आमचूर पाउडर ऐड किया है। आप चाहे तो इसकी जगह नींबू का जूस डाल सकते हैं। आमचूर पाउडर डाल करके सांभर को हम एक बार फिर से चलाते हुए मिला लेंगे। और ये देखिए सांभर हमारा बनके तैयार हो गया है। और चलिए अब हम इसे तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए यहाँ मैंने लिया है एक तड़का पैन और हम तड़का पैन को गर्म होने देंगे। तड़का पैन गर्म हो गया है, इसमें 2 चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे। तेल में 1 चुटकी हींग डालेंगे। 1 चम्मच मस्टर्ड सीड या सरसों के दाने डालेंगे। सरसों के दाने को क्रैक होने देंगे। 1 चम्मच जीरा डालेंगे, जीरा को भी क्रैक होने देंगे। आधा चम्मच मेथी के दाने ऐड करेंगे। 1 हरी और 1 सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे और इसमें 10 से 12 करी पत्ता ऐड करेंगे और सभी इंग्रेडिएंट को तेल में अच्छे से चटकने देंगे। और अब तड़का हमारा तैयार हो गया। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और चलिए अब हम इसे सांभर में तड़का लगाएंगे।
तड़का लगाकर सांभर को मिला लेंगे। और ये देखिए सांभर हमारा बिल्कुल बनके तैयार हो गया। आपको मेरी वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
और इस तरीके से इंस्टेंट सांभर आप अपने घर पे ज़रूर बनाएं, ये सभी को बहुत पसंद आएगा। और अब चलिए हम इसे इडली के साथ सर्व कर लेते हैं।